कतरास के जी एन एम इस्कूल मैदान में स्रीमत देवी भागवत कता का आयुजन किया जाना है जिसकी तैयारी को लेकर आयुजन समीती दुआरा एक प्रेस वारता कर जानकारी दी गई ये आयुजन 21 जुन से 29 जुन तक होगा जिसमें परवचन करता के रूप में हिमाले पूर्जिक सद्गुरूर राष्टिय संत महारिस्टी डॉक्टर दुर्गेशा चार महराज जी का आगमन होगा 21 जुन को भव कलस यातरास के साथ इस अनुस्ठान का शुवारम होगा आयुजन में हजारों की संक्या में सद्धाल्गों का आगमन होना है जिसको लेकर मैदान में तैयारी पूरी कर ली गई है वहीं आयुजन में भागमारा विधायक डुलू मातों एवं उनकी धरम पत्नी मुक्रूप से उपस्तित रहेंगे अच्छा से कत्राज की पावन धर्ती पर जी एने महाई स्कूल मैदान में हिमाले के तपस्वी संत उत्तरकासी के रहने वाले दक्टर दुर्गेश आचार्य जी महराज के पावन सानिध्य में कि श्रीमद्ध भागवत देवी भागवत कथा का सुवारंब एकईश चौ से लेकर के उन्तिश चौ तक कत्राश में होने वाला है कारकरम की जो रूप रेखा है वह एकईश तारीक को प्रारम हो रहा है क्योंकि एकईश तारीक को अंतरराष्टी यह दिवस भी है और मान्य प्रधान मंत्री जी का यह संकल्प है कि हर व्यक्ति योग करे इसमें पूरा कत्राश का जो कथा आजन समीती है उसमें आवान किया है कि कथा पंडाल में ही सुबह पांच बजे योग का कारक्रम होगा पांच से छे बजे और छे बजे कलस यात्राश भारम होगा जो जीने महाई श्कुल मैदान से चल करके 251 कलस चलेगा साथ में जिसमें छेत्र के महिलाएं बच्चियां सभी लोग साथ होंगे साथ साथ पूरे कत्राश की जंता होगी और राजबाडी कत्री नदी में जल भरा जाएगा विदिवत पूजन के साथ और वहाँ से बापस आपको जीने महाई स्कुल मैदान आएगा पूजा पंडाल में कलस का वहाँ स्थापना होगा और संद्या पांच बजे बागमारा के मान्ये विधायक एवं उनकी धर्मपत्नी सावित्री देवी विधायक ढूलू मातोज जीके कर कमलो के द्वारा दीप परजवलित कर इसकता का सुभारम होगा